नमस्कार महा डेबेट देख रहा है आप मैं हूँ प्रशांद कटारे चुनाओ मध्यप्रदेश में सियासत दिल्ली तक गर्म मध्यप्रदेश के दोनों बड़े सियासी दलों की बैठकें भुपाल से लेकर दिल्ली तक हो रहीं और दावे भी बड़े भरुसा भी बड़े बढ़े बहुमत से सरकार बनाने का एक तरफ करनाटक का उधारन तो दूसरी और उत्तर प्रदेश और गुजरात का चर्चा करे राहुल की माने तो MP में करनाटक रिपीट करने जा रहे हैं तो CM शिवराज का जवाब मन बहलाने को बाबा खयाल अच्छा है तो दावा BJP के 200 सीटें जीतने का अब हमारा डिसक्शन हुआ लंबा लंबा चोड़ा डिसक्शन हुआ और हमारी इंटर्नल एसेस्मेंट है कि 136 मिली करनाटक में हमारा इंटर्नल एसेस्मेंट है कि हमें MP में 150 मिलने जा रही है तो करनाटक में जो किया उसको हम रिपीट उसको हम रिपीट करने जा रहे हैं थैंक्यू बहलाने को बाबा खयाल अच्छा है भारती जनता पारिटी मध्यप्रदेश में दोसों से जादा सीटें जीतेंगी अब उनको ख्याली पुलाव पकाने हैं तो पकाते रहें बैठक के बाद PCC चीफ कमलनाथ ने MP में करनाटक से बेहतर प्रदर्शन का दावा किया तो राहुल के दावों पर सहमत ही जताई एधर बीजेपी अध्यक्ष वीडी शर्मा का तंच कि दिल्ली में बैठकर सपने देखती है कॉंग्रेस आज प्रशना केवल कॉंग्रेस पार्टी का नहीं है पर पूरे मध्यप्रदेश की भविश्यका है कैसा मध्यप्रदेश हम चाहते हैं मुद्दों पर बात करी कि कौन-कौन से हमारे मुख मुद्दे होंगे कौन-कौन किस आधार पर हम चुनाव लड़ेंगे और इसमें सब एकता के साथ मैदान में उत्रेंगे चुनावी बैठके केवल कोंग्रेस में नहीं बलकि بीजे पी की बड़ी बैठकों का दौर भी चल रहा है कोंग्रेसी खेमें से तो खबर ये भी कि सीम पद के लिए कमलनाद के चेहरे पर सहमती बन गई बहराल चुनावी रण में दावों और हकीकत में बड़ा फर्क होता है लेकिन किसके दावों में है दम बताएगा एंपी दिल्ली से अश्चरफ काजमी भोपाल से शेलिन सिंग के साथ बेर रपोर्ट निउस एटीन मद्यप्रदेश 36 गार तो वाके में दावे बड़े बड़े हैं और चुकि कुछ महिने शेश हैं उन दावों की हकीकत भी सामने आ जाएगी एक तरफ देड़ सो का दावा है यानि बीजे पी की ओर से दो सो जब की कंग्रेस कहरें की देर सो सीटें जीतेंगे और ये बीडिया के सामने रहुल गान्दी आते हैं और कहतें की 1500 सीटें हम मद्य प्रदेश में जीटेंगे करनाटक रिपीट करेंगे तो बीजेपी कहती है सियम शिवराज का दावा की 200 सीटों के साथ हम एक बार फिर मजबूत सरकार मद्य प्रदेश में बनाने जा रहे हैं कंगریस खायाली पुलाओ पकाती है तो पकाती रहने दीजिए चर्चा हम करेंगे हमारे साथ दो खास मैमान इस पक्त जुड़गे हैं आशी शर्मा जी विधायक बीजेपी और तिन खास मैमाला मारे साथ जुड़गे साथी संजेय आदो जी विधाय कॉंग्रियस और वरिष्ट पत्रिकार दिनिश गुपता जी हमारे साथ इस चर्चा में है और सबसे पर आशी जी के पास जाओंग मैं आशी जी एसेस्मेंट दोनों तरफ से चल रहा होगा सो अभाविक है कि दोनों बड़ी पार्टियां चुनावी तैयारियां कर भी रही है अपने अपने इस तरफ पर सर्वे भी करा रहे होंगी दोसो सीठों का दावा आप लोगों की और से क्या जारा क्या एसेस्मेंट है क्या अधार हैं दावों का हमारे दावे का अधार है 2003, 2008, 2013 की बारती जन्ता पार्टिय की सरकार 2018 में जो कुछ कमिया रह गई थी जिनके कारण हमें चुनाव में कुछ सीठों का नुपसार उठाना पड़ा 15 महीने हमारी मत्पदेश पे सरकार नहीं रही इन सब परिस्तितियों का विशलेशन करते हुए हमने 2023 के लिए रणनीती तयार की है हमारी लगातार बैठके चल रही है प्रतेक सीठ को लेकर हमारी कारियोजना बनी हुई है और जन्ता को जो विकास भारती जन्ता पार्टिय ने दिया है एक बिमारू राज्य से उन्नत राज्य की दिशावी हमारा मत्पदेश बढ़ रहा है यही विकास पर केंद्रित हमारा चुना होगा और हम विकास के दम पर जो मत्पदेश की जन्ता को भरोसा हमने पिछले 20 वर्षों के कारिकाल में अरजित किया है उस विश्वास के दम पर हम पुना मत्पदेश में भारती जन्ता पार्टी की सरकार बनाएंगे विश्वास का नाम भारती जन्ता पार्टी है विश्वास का नाम शिवराज सीख चोहान जी का चैदा है इसलिए हमें कोई संशय नहीं है 2023 में पुना मत्पदेश में पांचवी बार भारती जन्ता पार्टी की सरकार बनाने जा रहे हैं आप ये दावा और भरोसा भी आशी शर्मा जी को संजय यादो जी अगर आवाज आप तक पहुंच रही हैं दावों को जरूर सुन रहे होंगे पांचवी बार बीजेपी करींगे हम सरकार बनाने जा रहे हैं दोस्त चले संजय जी तक संजय जी तक आवाज नहीं पहुंच करें दोबारा सेंजे जी के पास जाएंगे दिनिश गुपता जी करनाटक का उधारन दिया जा रहा है उत्तर प्रदेश का उधारन यहां तक की गुजरात का उधारन दिया जा रहा है एक तो यह की देर सो सीटें ठीक है असेस्मेंट जो जरूर हुआ हुगा लेकिन सवाल य हैं तो इसलिए और को कॉंग्रेस को लगाता है आप हिमाचल के बाद करनाटक की जीत मिलती है तो उसका निश्चित तोर पर उसका जो है मोरल हाई होना और उसका आत्मिस्पास बढ़ना स्वभाविक है आप देखिन ना तो गुजरात से यह कह सकते कि सीमा मिलती है तो इसलि जिस तरह की परिष्टितियां बनी तो कॉंग्रेस की सरकार चली गई तो हर राज की परिष्टिति अलग होते हैं मुद्दे अलग होते हैं जो एडि एंटी इंकॉंबेंसी की बात करेंगे तो बो भी एक अलग तरह की होती है प्रो इंकॉंबेंसी की बात भी होती है एडि यदि कोई assessment आप करती है पार्टी अपनी assessment तो उनका regular process है यदि आप assessment कर रहे हैं कि आज 150 है तो हो सकता है कि जब आप दो मेहने पहले एक मेहने करीब हो तो कुछ चीजें आप से चूक हो जाए कोई राजनितिक भूल हो जाए तो कम हो जाए या जो आप एक दूसरा पराजनि जी थी रणी थी लेकिन नहीं मिली क्योंकि ultimate election में बहुत सारे factor एक साथ काम करते हैं और political parties का assessment और जो भी strategy होती है वो दोनों अलग अलग होती है बिलकुल बड़ी बात आपने कही है और स्वाभावे के strategy और policy और नारे हाला कि अखीकत में कितने तबदील होते हैं ये अलग मसला है संजय यादो जी हमारे साथ जुड़े में संजय जी आवाज अगर आप तक पहुंच रहे है तो आशी शर्मा जी भी हमारे साथ हैं बीजेपी से वो कहरें कि वह पांच भी बार सरकार बनाने जा रहे हैं दूसरा ये की congres भी दावा कर रहे हैं देर सो सीटों का ये एसेस्मेंट या आकलन इसका बेस क्या है दूसरा ये कहीं ऐसा तो नहीं कि बीजेपी कॉंग्रेसी नेता थे बैठक में तो उन्होंने एक ये सामान्य जानकारी दी हो राहूल गांधी जी को या वाकई में कोई एसेस्मेंट है इंटर्नल कि में बीसे पूछ रहे आप जी जी संजय आपी से जी हलो है देखेंस रूबसे एक विश्वास होता है और जमीनी आकलन होता है जमीनी हकीकत होती अभी बरत्वान परस्टितियों में जिस धंच से कांग्रिश काय करता काम कर रहा हमारे नेता काम कर रहे हैं वो भारती जंता पार्टी की 18 साल की नकामी ऐसा है कि अगर अच्छा किया होगा तो खराब भी किया है खराब में बहुत सारे मुद्दे हैं जो मुलबूत सुविदाओं से जुड़े हुए हम योजनाओं की तो बात करते हैं लेकिन मुलबूत सुविदाओं की आज की देट में हमें जरूवत है चाहे वो सिक्षा हो चाहे स्वास्त हो यह बधाल इस्तिती में और हम अगर 15 महिने थे और अगर हमने पांच्छे काम बड़े किये चाहे वो पेंचन हो चाहे गवसाला हो चाहे कन्याव वहा हो तो निश्य तुरूप से जंता हमारे उपर विश्वास कर रही और जब हम जाते हैं छेत्रों में तो लोगों का यह कहना है भाई वो तो 18 साल से अगर आप कोई बात कहोगे 18 साल वाला कि अब हम यह कर देंगे करने मिला दो तीन महीने अचार साहिंता में लेकल गए बारा महीने में हमने कम से कम बिजली का बिला हाप किया किसानों का कर्जा माप किया जितना हुआ हो 28 लाग किसाने को माप किया इनने जवाब दिया है तो इसमें लोगों को भी स्विस्वास निता बढ़िये और आज दूसरा वर्ग बहुत परिसान है सिक्षा के इस्तिती में बारवार कह रहा हूं कि बत्तर है आज आप रेजेंटर देख लीजिए सरकारी स्कूलों में टीचर नहीं है अस्पतालों में डाक्टर नहीं है तो बदहाले वस्ता आप ही के दोगा इसमान कार्ट दे रहा है इल हो रहे तो बच्चा कैसे पढ़ेगा इसलिए लोगों का सिक्षा का इस्तर गिरते जा रहा हूं बच्चे पढ़ाई छोड़ रहे यह बहुत बड़ी बिदमना है मत्रदेश की हम तो यहीं कहेंगे ना आप 18 साल में सिक्षा का इस्तर गिरा दिया आपने अगर आप हमें कहोगे कि आप रहता चारी हो तो भही आप बंदगर देती है 18 साल से आपने कोई जांच क्यों नहीं करवाई सब कुछ तो आपके हाथ में था इसलिए भारती जनता पार्टी के उपर हम आरूप लगा सकते हैं कि भर्ष्टा चारी लोग है पचास प्रिटी जाना भी चाहिए जो से लगता है कि मौजू मसले हैं संजे यादो जी लेकिन जो चर्चा में बात आई आज राहूल गांधी चुकि बहुत ओपनली मीडिया से बात कर रहे थे उन्होंने करनाटक का जिक्र किया कि करनाटक हम रिपीट करने जा रहे हैं करनाटक का जिक्र बार बार हो रहा है जब से करनाटक के नतीजे आये हैं लेकिन का जा रहे हैं कि जब करनाटक की बात होगी तो फिर उत्तर प्रदेश या गुजरात की बात क्यों नहीं होगी देखे गुजरात प्रदेश मंद्द प्रदेश इन सम्में भारी अंतर है गुजरात जो है वो आधनिय प्रदान मंत्री जी का ग्रह प्रदेश था ग्रह मंद्री जी का ग्रह प्रदेश था पूरी सरकार संचालन कर रही थी मत्रप्रदेश में इसलिए हम कह सकते हैं कि हम यह भी नहीं कह रहा है कि हम 250 सीट ले आएंगे भारती जिनता पार्टी जैसे हम बात भी नहीं कर तकते क्योंकि इस समय हमने संग्धन पर ध्यान दिया हमारा संग्धन बहुत मजबूत हुआ है जो काम पहले कभी नहीं होता रह है लोग जुड़े है वह भारती जैस पार्टी के आपस में खड़े बहुत है जो हम लोगों में होते थे पहले एक सब्सक्राइब के साथ चुनाव रही है इसका भी संदेश जंता में जाता है निश्चित तोर पे अगर कहीं एकतर रहेगी और हम लोगों में आपसी कट्टरता आ गई जो पहले भारती जंता पार्टी में हुआ करती थी क्योंकि भारती जंता पार्टी की कार करता जो पुराना कार करता है जो विचारा काम करता रहे जिसने भारती जन्ता पार्टी को खड़ा किया असी से किता सकते रोज आप ब्यान पढ़ लो कोई ना कोई पूरुविदायक क्या चाहे वो दुरुप प्रतासिंग जी हो आज में कटनी की जैन मेंडम का पढ़ रहा था चाहे सत्तन जी हो चाहे दीपक जोशी जी हो ऐसे ऐस से सेकल हो लोग है मतलब भारती जन्ता पार्टी ने हर प्रदेश में कई अड़वानी जी पैदा कर दिये जिनको घर में ठाल दिया गया है जोशी जी जी तो आपके पास आ गए है कि कोई भुजूर्ग हमारे घर का ठीक ठीक है आशी जी से रेक्शन ले ले लेक्शन ले एँuciones सेब कई बातों का जिकर यहां पर कर रहे हैं दूसरा कर नाठक का भी जिकर बार-बार हो रहा है उस पर भी आशी जी रेक्शन जरूर करिएगा की भयी करनाठक जीते हैं तो मौरल तो हाई होगा ना दूसरी पार्टी का भारती जनता पार्टी के कारिकरताओं की रोग प्रतिरोदक शमता बहुत अच्छी है इसलिए कांग्रेस का कोई रोग हमारे अंदर लग नहीं सकता दूसरी बात जो मत्पदेश के संदर्म में कहना चाहता हूँ यहां की जनता ने विश्वास का एक लंबा कारिकाल भारती जनता पार्टी के साथ देखा है आज 45 लाग लाडली लक्षमिया मत्पदेश में है 45 लाग हेक्टर भूमी पर सिचाई हो रही है 85 लाग से अधिक किसानों को किसान सम्मान निदी मिल रही है लगबक 30 लाग के आजपास हम प्रधान मंत्री आवाज बना चुके है क्या ये विकास नहीं है क्या ये विकास कॉंग्रेस को नहीं दिखता जिनको ये विकास की योजनाय मिली ही है वो मद्दाता भारती जनता पार्टी के प्रदी प्रतिवद्द है सबसे बड़ी बात लाडली बहना जैसी योजना आज भाजपा की सरकार की योजनाओं को देखते देखते कॉंग्रेस योजनाय बनाती है और जनता के भ्रम जाल फेकती है कि हमारी सरकार बनेगी तो हम 500 में सिलिंडर देंगे हम 1500 रुपे महिला को देंगे लेकिन जब इनको काम करने का उसर मिलाता तब इन्होंने क्या किया पहली बात तो ये दस साल कॉंग्रेस की सरकार रही दिखविजे सिंग ने इस मतपदेश को बधाली और भष्टाचार के अलावा क्या दिये आज आप चाहे कितना भी सोशल मीडिया हो, प्रिंट मीडिया हो या आपस की चर्चाएं हो इनसे जो बात निकल कर आती है उसके बात भी अदिया आप गाउं की चोपाल पर जाएंगे शेहरों में महिलाओं से मिलेंगे पुरिशों से मिलेंगे, विकास की बात करेंगे तो लोगों का भरोसा भारती जन्ता पार्टी की सरकार के प्रदी है और इस बार 2023 के लिए हमारी रणनिती भी बहुत अलग तरह से बन रही है हमने हर विधान समाज शेत्र को फोकस किया हुआ है और माननी मोदी जी की सरकार के विकास कार्यों के कारण उसकी छवी के कारण और मत्पदेश पे शिवराज जी न जो एक विमारू राज्य को उन्नती की रहा पर ले जाने का काम किया है समाज के हर वर्गों को खास कर गरीबों के लिए आज ही प्रदान मंत्री स्ट्रीट वेंडर योजना के माद्यम से लाकों हिद्राईयों के खाते में पैसा डालने का काम सरकार ने किया है उन्हें लोन दिया है बिना व्याज का लोन उन छोटे छोटे दुकानदारों को व्यापारियों को मिला है जो अपना व्यापार व्योसाय कर सकते हैं युवाओं के लिए जनता का भरोसा नहीं है क्योंकि कॉंग्रेस चुनाव जीतने के लिए इस तरह के वादे कर रही है लेकिन उन वादों की धरातल पर कोई पकड़ नहीं है उन वादों का धरातल पर कोई अस्जित्व नहीं है मत्पदेश में शिवराज जी के और भारती जनता पाइटी के ने तो सब के साथ पुना मध्या प्रदेश में बीजेपी आने का दावा कर रही है दिने जी के पास जाओंगा दिने जी अपने दावे हैं ठीक है अच्छी बात है लेकिन एक बड़ी बात जो कॉंग्रेस के लिहां से जरूरी ये सवाल है कि करनाटक से जो कॉंफिडेंस मिला है जो उर्जा मिली है कॉंग्रेस को राहूल गांधी को या कारिकरताओं को उसे मैंटेन करना भी जरूरी होगा अभी वक्त है पांच्छे महीन अभी भी वक्त हैं बहुत कुछ बदलता है बिल्कुर बदलता है देकिन समय के साथ बहुत सारी चीज़ें बदल जाते हैं इनका confidence तो बैसे भी बड़ता है आपकी जो है 18-20 साल की सरकार के बाद एदी कॉंग्रेस सहरी चेत्रों में अपनी पकड़ बना लेती है जो कॉंग्रेस का चेत्र नहीं है जो ग्रामील चेत्रों में देखी जाती थी तो कहीं ना कहीं भारती जनता पार्टी के भीतर भी पहुत सारे लोग यहां काम कर रहे हैं तो उसका मतलब यही है कि जो 2018 का रिजल्ट है उसके कुछ सबग भारती जनता पार्टी लिया है तो इसलिए जो रिजल्ट भी जो strategy है उसको भी modify कर रहे हैं कि हमें किस तरह की strategy की आवशक्ता है एदी आप गौलियर चंबल रीजन मे दो नगर निगम Congress जीच जाती है तो सहरी चितर के लिए आपको strategy बदलनी पड़ेगी और फिर बहां जो आपका बरकर है और जो मद्दाता हैं दोनों को यह कहीना कहीं संतोस्तों करना पड़ेगा ना कि जिस भारती जनता पार्टी को आपना reject किया था उसको आप क्यों इस जगड़े हैं अब उतने दिखाई नहीं दे रहें कहीं ना कहीं वो manage कर रहे हैं चीजों को ground पर जो थोड़े बहुत रोश है उसको लेकर भी आप दिखाई दे रहे हैं आपको कि वह ग्राउंड पर दिखाई दे रहे हैं वो वरकर से बात कर रहे हैं कमलनाज जी तो दिख में हर गई जैसे 18 में जब एक हुई तो Congress Party चुनाओ जीत गई थी बिलकुल सभी बात है संजय जी के पास जाओंगा कई बात हैं कंग्रेस बीजेपी दोनों के लियास से दिने जी ने भी कहीं लेकिन संजय जी आशीर जी कह रहे थी कि भाई ब्रहम जाल आप लोग पहला र आशीर जी की एक बात का जवाब दूगा फिर आपकी बात का जवाब दूगा आशीर जी बात करते हैं लेकिन महंगाई की बात नहीं करते हैं लेकिन बिरुजगारी की बात नहीं करते हैं आशीर जी बात करते हैं लेकिन गवसाला बंद करने की बात नहीं करते हैं कि हमने गुसाला बंद कर दी रही बात योजना की तो सिवराज जी ने जो लाड़ली बेहना योजना लाए है ये राजस्तान, हिमाच्चा, 36 गार करनाटक में चाहे ओल्ड पे इंसन हो चाहे बिजली का बिलहाब हो तो ये कांग्रेश ने लाउंच की जब चालू की वहां चालू हो चालू है तो जन्ता का एक विश्वास मुझा की जहां कॉंगरिस की सरकार है वहां ओल्ड पेंसल हो चहन महला को संमान नीदी देने की बात हो ये कॉंगरिस करके दिखा रही आप ने 20 साल क्यों नहीं किया आप ने ये काम किया कि आप आज ही आप अक्वारों में सब जगह देख लीजिए कि स्टेट गवर्नमेंट की जो वहां भी ये बैरियल लगाने वाले हैं आज गाउं गाउं में शराब बिख रहे ही जिससे महला पीडित है इसका बात का जवाब भारती जिंदा पार्टी को देना पड़ेगा प्रधानमंत्री की आवास आपकी बात कर रहे है आप एक लाग सेते सयार में क्या प्रधानमंत्री आवास बन जाएगा अभी लोगों की दूसरी किस्त नहीं आ रही सेकंड फेस का प्रधानमंत्री की रगासी ने लोग करदार बनते जा रहे हैं कोई जेवर मेंच रहा कि अगर उसने एक किस्त ले ले लिए उसको मकान तो पूरा बनाना है ना आज की मेंगाई की आवास का पुरानी कॉंग्रेसी सरकारों की मुकाबले आख़ा बड़ा है जिन लोगों को लाब मिला ठीक है वह कमें आशी जी से जल्दी रेक्शन लूँगा आशी जी योजना तो आप दूसरे राज्यों से कॉंग्रेसी शासित राज्यों से कॉपी कर रहे हैं संजय जी का सपस्ट आरूफ है कॉंग्रेस ने कुछ किया ही नहीं साथ साल तक उनको राज करने का अधिकार इस देश में मिला कॉंग्रेस ने कितने करोड मकान बनाए बताए कॉंग्रेस ने कितने बेटियों को लाड़ी रिक्षी बनाया क कांग्रेस ने कितना कन्यादान किया कांग्रेस ने कितना संबल की मृत्ति होने पर दो लाग चार लाग रुपया परिवार को दिया कांग्रेस ने कुछ नहीं किया कांग्रेस ने कुछ नहीं किया और आज इस प्रदेश में आर्मी की परिक्षा में काधिवासी आप किसी स्क सब्सक्राइब इस बात का जबाब दो आप जिसस्पनाब क है गर शिक्षा हेल्थ हेल्थ की स्वासत की बात हो रहे हैं तो अगर चर्चा हुआ में पर नैं तो बहतर है नहीं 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 मुद्दों पर चर्चा मौझूद है सबसे पहले तो उसपर ही चर्चा होती है उस क्या किया और उसी की क्रेडिबिल्टी पर mortar जो है जाता है कि उसको बोट देना है कि नहीं जरी 2008 में शिवराजी को फिरसे जंताने चुना बवंबत से चुना तेरगे में बवंबत से चुना तो उनकी credibility थी अठारह में हो सकता है कुछ बोटर को लगा हो कि इसमें कुछ खामिया है तो उन्हें चेंज कर दिया तो अब फिर कसोटी पे क्योंकि हर पांस साल में जो राजनितिक दल होते हो नेता होते हैं कसोटी बिल्कुल तो विपक्ष दावों के साथ जनता के भी जा रहे हैं तो सरकार अपने कामों के साथ जाएगा जाएगे और भरोसा जनता किस पर इतना करेगी यह चुनावी दौर में हमें दिखेगा बहुत शुक्री आप सभी खास मेहमानों का चर्चा में शामिल होने के लिए डिबेट में इतना ही कर दो कर दो